Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो आज हम यहाँ पे knowledge and curriculum start करने वाले हैं और बाकी जो आपका कोर्स था मेथड पेपर उसका हमने वहाँ पे स्टार्ट करा दिया गया, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हैं। तो आज से हम यहाँ पे कोर्स एट शुरू करेंगे। तो आपकी यूनिवर्सिटी में देख लीजिएगा ये कौन से कोर्स में आता है। तो हमारा आज का क्वेश्चन है, ज्ञान से आप क्या समझते हैं, और साथ में इसकी विशेषताएं देखेंगे, उद्देश्य देखेंगे। तो ज्ञान का आप सभी जानते हैं कि ज्ञान का कोई अंत नहीं है। आप जितना ज्ञान अर्जित करते जाते हो उतनी आपका जिज्ञासा बढ़ता रहता है ज्ञान के प्रति। तो देखेंगे इसमें लिखा हुआ है, हम जानते हैं कि शिक्षा का सबसे प्रमुख उद्देश्य ज्ञान प्रदान करना है। ज्ञान ही वह बौद्धिक अनुभव है जो ज्ञानेंद्रियों यानी कि सेंसेस द्वारा प्राप्त होता है। हम ये भी जानते हैं कि इस पृथ्वी पर मनुष्य ही एकमात्र प्राणी है जो विचार, चिंतन, मनन, मंथन एवं अनुभव प्राप्त करने में समर्थ है और इन्हीं मानसिक क्रियाओं के आधार पर मनुष्य नए तथ्यों से अवगत होता है और ज्ञान प्राप्त करता है। उसके बाद लिखा है, हम ये भी जानते हैं कि ज्ञान ही समस्त शिक्षा का आधार होता है, अर्थात जितने भी शिक्षा प्रणाली है उसका आधार ज्ञान ही है। ज्ञान धन की तरह है, जितना एक मनुष्य प्राप्त होता है, जितने एक मनुष्य को प्राप्त होता है वह उतना ही ज़्यादा पाने की इच्छा करता है। उसके बाद इसका अर्थ देखेंगे तो ज्ञान शब्द ज्ञ धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है जानना, बोध यानी कि अंडरस्टैंडिंग, अनुभव से माना जाता है। अर्थात किसी वस्तु के स्वरूप का जैसे वह है वैसा ही अनुभव या बोध होना ज्ञान है। हम ये भी कह सकते हैं कि ज्ञान अनुभवों का संश्लेषणात्मक एवं विश्लेषणात्मक रूप होता है। तो यहाँ पे मनोवैज्ञानिक के अनुसार, सुकरात के अनुसार ज्ञान एक ऐसी शक्ति है जिसकी सहायता से कोई भी कार्य किया जाना संभव है। फिर है कार्ल के अनुसार क्रिया करने की क्षमता ही ज्ञान है। भारतीय दार्शनिक के अनुसार ज्ञान वह है जो मनुष्य को सर्वांगीण विकास करता है तथा उसके लिए मुक्ति का मार्ग प्रशस्त करता है। प्लेटो के अनुसार विचारों की दैवीय व्यवस्था और आत्मा परमात्मा के स्वरूप को जानना ही सच्चा ज्ञान है। इसकी विशेषताएं देखेंगे, ज्ञान शक्ति होती है, ज्ञान समाप्त नहीं हो सकता है, सत्यता का नाम ही ज्ञान है, ज्ञान की सीमा नहीं होती है, अतः ज्ञान जगत अनंत है। इसमें ज्ञात एवं अज्ञात सभी ज्ञान समाहित रहता है। ज्ञान को प्राप्त करने के लिए अनुभव अनिवार्य है। ज्ञान का स्रोत सूचना है। ज्ञान तीन तथ्यों पर आधारित है, सत्यता, साक्ष्य एवं विचार। कोई व्यक्ति जितना ज्ञान प्राप्त करेगा उसके ज्ञान की भूख और बढ़ती जाएगी। ज्ञान निरंतर बढ़ता रहता है, अर्थात ज्ञान निरंतर गतिशील है।
ज्ञान बहुआयामी है, मल्टी डायमेंशनल। ज्ञान सतत रूप से विकसित होता रहता है। इसका nature देखेंगे तो पहला है ज्ञान एक साधन के रूप में, ज्ञान एक साध्य के रूप में, और तीसरा है ज्ञान एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया के रूप में। और इसका उद्देश्य है समस्याओं के समाधान के रूप में। हम जानते हैं कि ज्ञान जीवन से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए युक्ति प्रदान करता है। बिना ज्ञान के ना तो मनुष्य समस्याओं को पहचान सकता है और ना ही इन समस्याओं का समाधान भी प्रस्तुत कर सकता है। उसके बाद है व्यक्तिगत विकास, यानी कि इंडिविजुअल डेवलपमेंट। ज्ञान का एक उद्देश्य ये भी है कि मनुष्य का व्यक्तिगत विकास किया जा सके। हम जानते हैं कि व्यक्तिगत विकास के सभी आयामों जैसे भाषा, कौशल, व्यवहार, अभिवृत्ति, अभिक्षमता आदि को विकसित करना ज्ञान का महत्वपूर्ण उद्देश्य है। तो ये सब इसके डायमेंशंस हैं। उसके बाद है किसी घटना और परिस्थिति को समझने में सहायक। ज्ञान का एक उद्देश्य यह भी है कि यह किसी घटना और परिस्थिति को समझने में सहायक होता है। अगला है सूचनाओं को निश्चित आकार देना। ज्ञान को महत्वपूर्ण उद्देश्य यह भी है कि सूचनाओं को एक निश्चित रूप दिया जाए, क्योंकि हम जानते हैं कि सूचनाएँ यहाँ वह बिखरी होती है अतः ज्ञान ही इन बिखरी सूचनाओं को सही एवं निश्चित रूप प्रदान करता है। उसके बाद फाइव पॉइंट है किसी घटना का व्याख्या करना। हम जानते हैं कि ज्ञान कोई घटना का व्याख्या करता है। ज्ञान के ही माध्यम से कोई भी जटिलता की व्याख्या की जाती है। उपयुक्त क्षमता का विकास करना। किसी भी क्रिया को उचित ढंग से क्रियान्वयन के लिए उपयुक्त क्षमता का विकास करना भी ज्ञान का एक उद्देश्य होता है। उसके बाद नेक्स्ट है मानसिक क्षमता का विकास। ज्ञान हमारे मस्तिष्क के सामने ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न करता है जिससे हमारी बुद्धि की सहायता से मानसिक क्षमताओं जैसे तर्क, विश्लेषण, चिंतन आदि विकास करता है। फिर लास्ट पॉइंट है समाज का विकास। समाज का समुचित विकास ज्ञान का प्रमुख उद्देश्य है। फिर हम निष्कर्ष में देखेंगे, उपरोक्त विवरण से यह स्पष्ट होता है कि ज्ञान धन की तरह होता है, जितना मनुष्य को प्राप्त होता है वह उतना ही ज़्यादा पाने की इच्छा करता है। वर्तमान समय में ज्ञान का महत्व बढ़ गया है क्योंकि वर्तमान समय में बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली होने के कारण शिक्षा का मुख्य आधार अब ज्ञान हो गया है। तो यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको सही में आ गया होगा, बिल्कुल आसान भाषा में लिखा हुआ है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ आएंगे, तब तक हमारे चैनल में बने रहे और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.